हेलो एब्रीवन आपको अच्छे से समझ आ जाएंगे तो चैनल पे अगर आप नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करना बिल्पकुल भी मत भूलिएगा तो सबसे पहले तो जिन सेंटेंस में आपको डाउट है वो हम एक बार देख लेते हैं देखो कंडिशनल सेंटेंस समझने के लिए सबसे पहले जो आपको समझना है वो है सिचुएशन अगर आपको सिचुएशन समझ आ गई न तो कंडिशनल सेंटेंस आपको समझ आए जाए का तो हम situation से ही आप इन दोनों sentence को देखेंगे अगर मैंने IPS का exam pass कर लिया होता तो मैं आज IPS होता देखो एक sentence है आपका ये और दूसरा sentence देख लेते हैं अगर मैंने IPS का exam pass कर लिया होता तो मैं IPS officer बन गया होता अब ये दो sentence आपके सामने हैं और दोनों की लगबग हिंदी तो देखो same ही लग रही है लेकिन अब बनाएंगे कैसे वो देखना है clear तो सबसे पहले हम यह देख लेते हैं कि अगर मैंने IPS का exam पास कर लिया होता तो मैं आज IPS होता आप सपोस करो आपने जो यह IPS का exam था वो 2018 में दिया है clear आपके according year कोई भी हो सकता है clear तो यहां पर situation देखने हैं आपने 2018 में आपने IPS का exam दिया और वो आपका पास नहीं हुआ clear तो अब बात करते हैं अब वो 2018 में नहीं हुआ ना पास और अब आप imagination present में बात कर रहे हो कि अगर मैंने 2018 में जो IPS का exam पास कर लिया होता तो आज मैं क्या होता मैं IPS होता आज मैं teacher हूँ या आप आज आप teacher हो clear आपने कोई IPS का exam दिया आपने वो तो पास नहीं कर पाए लेकिन आप आप teacher बन गए clear के बई चलो वो नहीं हुआ पास तो मैं teacher बन जाती हूँ के बई जो knowledge मुझे है वो मैं सबको दे दू clear तो यहाँ पे अब आप present में IPS हो नहीं हो past में आपने exam दिया था दिया था लेकिन वो past नहीं हुआ वो आपका result है past का और past में वो result आपका नहीं clear हुआ और it means आप उस पे पच्चता रहे हो लेकिन present में आप IPS नहीं हो लेकिन उसके होने की आप imagination करे हो और जो कोई काम present में जब imagination हो और वो चीज़ आप नहीं हो तो वो आपका होता है type second में clear और जो past की बात होती है वो होता है type third clear अब यहाँ पे जो first sentence है वो आपका type third में है कि अगर मैंने क्यूंकि मैंने अभी बताए कि 2018 की यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ तो if type third में बनाएंगे हमारा जो first sentence है if I had passed the IPS exam clear अब मैं आज क्या होती IPS होती लेकिन मैं आज IPS नहीं हूँ I would be अब यहाँ पे would के बात type जो हमारी second होती है would plus verb की first form का use करते है I would be an IPS officer today यह तो हो गया आपका mixed conditional clear अब जो हमने second sentence बताया था भी आपको कि अगर मैंने IPS का exam past कर लिया होता तो मैं IPS officer बन गई होती है अब यहाँ पे बात कर लेते हैं 2018 में आपने exam दिया आपका वो clear नहीं हुआ अगर वो clear हो जाता है ना अगर वो clear हो जाता तो आप IPS कब बनते 2018 में ही बन जाते ना या अब बनते नहीं ना तो आप past की ही बात तो यह दोनों sentence आपके past में है situation समझने है बस आपको if I had passed the IPS exam I would have become अब यहाँ पे वोड के बाद have लगेगा और have के बाद वर्प की third form clear तो become an IPS officer clear समझ आ गया होगा यहाँ पे आप बस situation आपको देखने है आप जैसे आप कहरें Google पे तो आदे से जादा गलत आपको मिलेगा तो Google पे तो बिल्कुल भी trust मत कीजिए आप clear तो Google पे जैसे आप Google आपको situation नहीं बताएगा ना क्यूंकि ना आप Google को situation बताओगे कि situation यह है Google इस एक doctor होता अगर मैंने MBBS की पढ़ाई की होती चलो फिर से वह अपना सन उठा लेते हैं 2018 में मैंने MBBS की पढ़ाई की होती की होती मैंने MBBS की पढ़ाई नहीं की मैंने कुछ और कर लिया मैंने उस time पे नहीं की समझ आ गया अब यहाँ पे बात करते तो मैं आज एक doctor होता present मे होता है ना अब मैं मैंने अमबी बेस की पड़ाई नहीं की भई उस टेम पे मैंने नहीं की अब मैं क्या हो गई अब तो मैं टीचर बन गई भई clear समझ आ गया मैं present में teacher हूँ और मैं imagination कर रहे हूं कि मैं doctor होती है ना समझ आ गया अब यहां पर एक आपका past की है condition एक आपकी present की है तो if I had studied MBBS I would be a doctor today यह तो हो गया आपका type third first sentence और type second type second आपका second sentence would के बाद आपने बी लगाया वर्प की first form लगाई है और अगर इसको बनाना हो कि अगर मैंने MBBS की पढ़ाई की होती तो मैं doctor बन गई होती it means past में ही तो बनती जब मैंने पढ़ाई की होती उसी time पर मैं doctor बनती यहां पर past की situation है यहां पर आज की situation नहीं कि मैं आज होती आज तो मैं teacher बन गई वही clear तो यहां पर past की ही बात पर पस्ताय जा रहा है तो if I had head plus verb की third form studied and BBS I would यहां पर type third की ही लगेगी इसमें आपका would have plus verb की third form I would have become a doctor I hope यह आपकी जो doubts से वो clear हो गए होंगे तो मिल दे नेक्स वीडियो में have a nice day